में आज आप सिखेंगे Home tab के font block के अंतरगत font और font size बदलना bold, italic, underline, strike through, subscribe तथा superscript options का उप्योग करना अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे like करें अन्य लोगों के साथ इसे share करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe करें यदि आप किसी word, sentence या paragraph का font चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए या तो आप वो matter टाइप करने से पहले font चेंज कर लें और यदि आपने matter पहले से टाइप कर रखा है तो जिस भी word, sentence या paragraph का font चेंज करना हो उसे select कर लें जैसे हमने ये पहला paragraph select कर लिया है और हम इसका font चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए home tab में font block में जाकर यहां से आप जो भी font चाहें ले सकते हैं जैसे ही हम किसी भी font पर mouse ले जाते हैं उस font का preview हमें अपने selected paragraph पर नजर आने लगता है अब preview में आपको जो भी font अच्छा लग रहा हो उस पर आप क्लिक कर दें हमें ये aerial font अच्छा लगा तो इसको चुनने के लिए हम इस पर क्लिक कर रहे हैं यह देखिए जो paragraph हमने select किया था उसका font चेंज हो गया है इसी तरह यदि आप font size चेंज करना चाहते हैं तो पहले matter select कर लें फिर home tab में यहां पर font size option पर क्लिक करें और जो भी size आप चाहें उस पर क्लिक करें और यदि आप चाहें तो increase font size और decrease font size options की सहायता से font size बढ़ा या घटा सकते हैं यदि आप किसी text को bold करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले उस text को select करें फिर home tab में जाकर font block में bold option पर क्लिक करें या फिर shortcut keys control plus B प्रेस करें यह देखें selected text bold हो गया है अगर इसे वापस पहले की तरह normal करना है तो दोबारा select करके font block में bold option पर क्लिक करें या फिर control plus B keys प्रेस करें यह देखें यह text वापस normal style में आ गया है अब यदि आप किसी text को italic style में करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले उस text को select करें फिर home tab में font block में italic option पर क्लिक करें या फिर control plus I प्रेस करें यह देखें selected text italic style में आ गया है अगर वापस इसे normal करना है तो home tab में जाकर font block में italic option पर फिर से क्लिक करें या फिर control I प्रेस करें यह देखें वापस यह normal हो गया है यदि आप किसी text के नीचे underline करना चाहते हैं तो उसे select करके home tab के font block में underline option पर क्लिक करें या फिर control U प्रेस करें आप चाहें तो underline की अलग-अलग styles भी यूज़ कर सकते हैं उसके लिए इस option के पास एक drop down arrow है इस पर क्लिक करें अब यहां से आप जो भी underline style चाहते हैं उसे choose कर लें और यदि आप underline का कोई color चुनना चाहते हैं तो वो आप यहां से चुन सकते हैं और यदि text underline हटाना है तो दोबारा यूपर क्लिक करें या फिर control U प्रेस कर दें यदि आप किसी text को अनुपयोगी रूप में दिखाना चाहते हैं यानि आपको लग रहा है वो कामका नहीं है और आप उसे काटना चाहते हैं तो उसे select करने के बाद strike through option पर क्लिक करें यह देखिए selected paragraph में जो text था वो कट गया है अगर इसे वापस normal करना है तो फिर से strike through option पर क्लिक कर दें सामने तोर पर जब भी हम कोई text टाइप करते हैं तो वो एक सीध में होता है पर कभी कभी हम उस line के नीचे की तरफ और कभी कभी उन शब्दों के ऊपर की तरफ कुछ numbers या letters लिखते हैं जैसा कि science formulas का उपयोग करते समय अक्सर होता है माल लिजे हम लिखना चाहते हैं h2o या co2 तो इसमें 2 जो है वो line के नीचे आता है अब ये इस तरह से जो हमने h2o लिखा है ये सही नहीं है ये 2 h के नीचे आना चाहिए तो इस तरह से type करने के लिए हम subscribe option का उपयोग करेंगे पहले हम उस letter को या number को select कर लेंगे जो हमें नीचे चाहिए और उसके बाद इस option पर click करेंगे अब ये देखिए ये 2 नीचे चला गया है और अब हमारा ये formula जो है वो सही नज़र आ रहा है इसे तरह से maths के formula में जब हम square यानि घात लगाते हैं तो वो शब्द के उपर की तरफ लिखा होता है जैसे x square, y square अगर हमने इस तरह से type किया तो ये x2 हो गया ये x square नहीं क्यालाएगा x square बनाने के लिए 2 को हमको x के उपर की तरफ ले जाना होगा तो उसके लिए हम इसको select करके superscript option पर click करेंगे अब ये देखिए ये 2 छोटा होकर के x के उपर आ गया है तो ये x square हो गया इसी तरह से मालीजी हमको लिखना है 100 degree तो पहले तो हम 100 लिख लेंगे इसके बाद o लिखेंगे और इसको select करके superscript पर click कर देंगे तो ये देखिए ये हो गया 100 degree MS Word 2016 के इस अध्याय में आज आपने सीखा home tab के font block के अंतरगत, font और font size बदलना, bold, italic, underline, strike through, subscript तथा superscript options का उप्योग करना अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें, अने लोगों के साथ इसे share करें और नई वीडियोज की जनकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को subscribe करें